Motilal Oswal Nifty India defence index fund ने पिछले 3 महीने में -14% के रिटर्न दिए हैं। वहीं पर HDFC defence fund ने पिछले 3 महीने में -5.44% के रिटर्न दिए हैं। जब दोनों ही fund Nifty India defence index पर बेस्ड है तो फिर इन दोनों के रिटर्न्स में इतना बड़ा अंतर क्यों है, तकरीबन 9% का अंतर। मेरे बहुत सारे व्यूअर्स ने इसी प्रश्न का जवाब जानना चाहा था, तो इसके बारे में ही हम बात करेंगे इस वीडियो में। साथ ही साथ हम ये भी जानने का प्रयास करेंगे कि आने वाले समय में क्या डिफेंस फंड या फिर ETF में तेजी आने की संभावना है या फिर नहीं। तो आप इस इंफॉर्मेटिव वीडियो को पूरा जरूर देखें। तो बात करते हैं Motilal Oswal Nifty India defence index fund की, जो आप देख सकते हैं कि जुलाई 2024 में लॉन्च हुआ और जिस टाइम ये लॉन्च हुआ उस टाइम में इसकी NAV 10 रुपए थी। लेकिन इस फंड के लॉन्च होने के बाद ही निफ्टी इंडिया डिफेंस इंडेक्स में लगातार गिरावट होती रही। इसलिए आप देख सकते हैं कि अभी 14 नवंबर को इसका NAV 7.9 है, यानी पिछले 3 महीने में 14% down. Motilal Oswal Nifty India defence index fund के अलावा एक ETF भी है सेम मोतीलाल ओसवाल का, और इसके अलावा ग्रो का भी एक defence ETF मौजूद है मार्केट में। तो मोर और लेस सभी इंडेक्स फंड और ETFs ने नेगेटिव में ही रिटर्न दिए। इवन आप देख सकते हैं कि रिटर्न सिंस लॉन्च, यानी जब से जुलाई से लॉन्च हुआ है तब से इसका रिटर्न तो -21% के आसपास है, जो कि काफी ज्यादा है। और हो सकता है कि इसमें काफी लोग फंस भी गए हों, क्योंकि इस फंड का प्रचार प्रसार बहुत जोरों से किया गया था। आप देखिए AUM कितना है, 2127 करोड़ का, जबकि इस फंड को अभी केवल 4 महीने के आसपास ही हुए हैं, मगर फिर भी इसका AUM देखिए 2127 करोड़ का, यानी इसमें इन्वेस्टमेंट काफी आया है। हालांकि मैं आपको ये रिकमेंड करूंगा कि आप मेरी Motilal Oswal Nifty India defence index fund वाली वीडियो जरूर देखें, जो मैंने इस NFO के लॉन्चिंग के टाइम बनाई थी, और उस वक्त मैंने कहा था कि डिफेंस इंडेक्स काफी ज्यादा ओवरवैल्यूड है, तो आप संभल के ही इन्वेस्ट करें। खैर चलिए आगे चलते हैं और अब बात करते हैं HDFC defence fund के बारे में। तो आप देख सकते हैं कि ये फंड जून 2023 में लॉन्च हुआ था और इसका बेंचमार्क भी वही सेम है, निफ्टी इंडिया डिफेंस। मगर अगर आप देखेंगे तो इसका रिटर्न सिंस लॉन्च 65% के आसपास है, यानी अगर किसी ने इसके NFO में इन्वेस्ट किया होता जून 2023 में, तो अभी भी इतने गिरावट के बावजूद भी वो लगभग 65% के रिटर्न्स पा रहा होता। अब बात आती है कि HDFC defence fund भी इसी निफ्टी इंडिया डिफेंस इंडेक्स पर ही बेस्ड है, मगर इसका पिछले 3 महीने का रिटर्न -5.44 है। वहीं पर मोतीलाल ओसवाल का -14% है। तो इसके क्या रीजंस हैं? तो देखिए, सबसे मेन रीजन ये है कि Motilal Oswal Nifty India defence index fund पूरी तरह से एक पैसिव फंड है, यानी ये एक इंडेक्स फंड है। इसके साथ ही साथ में मोतीलाल ओसवाल का जो ETF है वह भी पैसिव है और ग्रो का ETF है वह भी पैसिव है, और वो पूरी तरह से निफ्टी इंडिया डिफेंस इंडेक्स को ट्रैक करता है। अब इसका मतलब ये हुआ कि निफ्टी इंडिया डिफेंस इंडेक्स जितना गिरेगा उतनी ही गिरावट आपको मोतीलाल ओसवाल या फिर ग्रो के ETF में या फिर इंडेक्स फंड में दिखेगी। मगर ये प्रॉब्लम HDFC defence fund में नहीं है। अब आप पूछेंगे क्यों नहीं है, तो देखिए ये बात मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि आप इसका रिटर्न देखिए, अगर आप दोनों को कंपेयर करेंगे तो रिटर्न में लगभग 9% का अंतर है। इसका कारण है, इस बात का कारण छुपा है उसके पोर्टफोलियो में। तो आइए पोर्टफोलियो देखें। सबसे पहले HDFC defence fund का, तो आप देख सकते हैं कि इसका जो मेन एलोकेशन है यानी HAL का सबसे ऊपर एलोकेशन है 20% का, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स का है 18.9% यानी 19% मान लें, यानी ये मिला करके लगभग 40% वेटेज हो गया। मगर अगर आप आगे कंपनीज देखेंगे तो Cyient DLM, BEML, Solar, Astra Microwave, L&T, Premier Explosive, ऐसे करके बहुत सारी कंपनियां हैं जो डायरेक्टली डिफेंस इंडेक्स से रिलेटेड नहीं है। अब मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, आप देखिए ये आपके सामने Motilal Oswal Nifty India defence fund का पोर्टफोलियो है। देखिए यहाँ पर BEL top पे है यानी लगभग 20.8%। वहीं पर HDFC में देखिए HAL top पे है 20.32%। अब देखिए सेकंड नंबर पे HAL है 20, तो यहाँ पर सेकंड नंबर पे BEL है। उसके बाद में HDFC में साइन DLM करके 8% का एलोकेशन दिया है थर्ड नंबर पर। वहीं पर मोतीलाल ओसवाल में अगर आप देखेंगे तो सोलर को थर्ड नंबर दिया है, वो भी 15% का एलोकेशन है। उसके बाद Mazagon Dock, Cochin Shipyard, Bharat Dynamics, Zen, Data Pattern, ऐसे करके आप यहाँ पे कंपनीज देख सकते हैं। वहीं पर अगर आप HDFC defence fund देखेंगे तो इसमें कंपनी थोड़ी सी अलग है। देखिए यहाँ पर जो चौथे और पांचवें नंबर पर है वो BEML और सोलर है, जबकि आपने देखा कि Motilal Oswal Nifty India defence index fund में ये मझगांव डॉक और कोचिन शिपयार्ड है, जिसमें पिछले 3-4 महीनों में काफी खतरनाक गिरावट हुई है और इसी वजह से ये पूरा इंडेक्स बहुत ज्यादा डाउन हो गया है। अगर आप HDFC defence fund ले लेंगे तो ये दोनों जो शिपिंग के स्टॉक्स हैं, मझगांव डॉक और कोचिन शिपयार्ड, ये आपको कहीं भी देखने को नहीं मिलेंगे। आप देखिए इसके अलावा इन्होंने और भी थोड़े से डिफरेंट स्टॉक्स लिए हैं, जैसे देखिए डी डेवलपमेंट इंजीनियर्स, ये सब स्टॉक्स डायरेक्टली डिफेंस से रिलेटेड नहीं है। साथ ही साथ ये देखिए Adani energy, Techno Electric, Power Mech Project, Avalon Tech, ये एक EMS से रिलेटेड स्टॉक है, हालांकि इसका कुछ परसेंटेज डिफेंस में भी है। तो कुल मिलाकर के ये कहा जा सकता है कि जो HDFC defence fund है वह एक एक्टिव फंड है और इसीलिए उसके पास में ये ऑप्शन है कि वह डिफेंस इंडेक्स से हट करके अलग से भी स्टॉक्स ले सकता है और उसने यही किया। HDFC defence fund के फंड मैनेजर्स ने देखा कि भाई डिफेंस सेक्टर बहुत अच्छा परफॉर्म तो नहीं कर रहा है, लेकिन 60 to 70% हमें डिफेंस के स्टॉक रखने हैं। तो इन्होंने क्या किया कि बाकी 20-30% स्टॉक्स थोड़े से रिलेटेड या एलाइड सेक्टर्स के ले लिए और उसकी वजह से आप देख सकते हैं कि रिटर्न में काफी प्रभाव पड़ा, क्योंकि ओवरऑल डिफेंस इंडेक्स काफी ज्यादा करेक्ट हुआ है। मगर HDFC defence fund की बात करें तो चूंकि ये एक्टिव फंड है इसलिए ये कम करेक्ट हुआ है, यानी लगभग 9% कम करेक्ट हुआ है। तो यही मेन रीजन है जिसकी वजह से HDFC defence fund का रिटर्न थोड़ा सा अधिक रहा है। अब आपने देखा कि सारे डिफेंस फंड में ओवरऑल काफी बड़ी गिरावट हुई, खासकर इंडेक्स में, और इस गिरावट को लगभग 3-4 महीने हो चुके हैं। तो क्या लगता है आगे कब तक ये सेक्टर परफॉर्म कर सकता है? काफी लोगों का ये प्रश्न है क्योंकि काफी लोगों का पैसा mainly Motilal Oswal Nifty India defence index fund में फंसा हुआ है। देखिए अगर किसी ने HDFC defence fund buy किया है तो मेरे हिसाब से वह थोड़ा ठीक है क्योंकि यह एक एक्टिव म्यूचुअल फंड है और थोड़े से ये अलग स्टॉक्स ले सकता है। मगर Motilal Oswal Nifty India defence index fund क्या करेगा, उसे तो इंडेक्स को ही ट्रैक करना है। इवन इसका जो ETF है या जो ग्रो का ETF है उसे तो इंडेक्स को ही ट्रैक करना है। तो आइए चलते हैं एक दो स्टॉक्स को देखते हैं कि उनके रिजल्ट्स कैसे रहे और वो आने वाले समय में कैसा परफॉर्म कर सकते हैं, क्योंकि अगर स्टॉक्स चलेंगे तो ही ये इंडेक्स चलेगा। तो देखिए आपके सामने है निफ्टी इंडिया डिफेंस इंडेक्स और आप देख सकते हैं कि इसमें टॉप कॉन्स्टिट्यूएंट्स बाय वेटेज है भारत इलेक्ट्रॉनिक्स 20.7 और HAL है 20.4, उसके बाद सोलर है 15.1, यानी इन्हीं तीनों को मिला दें तो लगभग 55% एलोकेशन तो केवल ये तीन कंपनियों को ही जाता है। इसका मतलब है कि अगर भारत इलेक्ट्रॉनिक्स या फिर HAL इनके रिजल्ट्स अच्छे आते हैं आने वाले क्वार्टर्स में तो फिर हो सकता है कि ये इंडेक्स ऊपर जाए। तो चलिए सबसे पहले BEL के रिजल्ट्स को थोड़ा एनालाइज करते हैं। तो देखिए आपके सामने है भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड यानी BEL, जो करंटली 14 नवंबर को अभी 281 पर ट्रेड कर रहा है, आप देख सकते हैं। अब देखिए ये आपके सामने है 5 साल का चार्ट और इसमें रैली देखिए, एक तरफा रैली काफी बेहतरीन। मगर अगर आप ये टाइम देखेंगे यानी जुलाई 2024 यानी क्वार्टर 1 के रिजल्ट के बाद का समय है, तब से इसमें गिरावट का दौर चालू है। वैसे आप देख सकते हैं कि जुलाई के बाद से और लगभग अभी तक का नवंबर तक का समय इसमें बहुत अधिक गिरावट नहीं हुई है, मगर ये साइडवेज हो गया है। इसका मतलब ये रिटर्न नहीं दे रहा है। इसका क्या कारण है, देखिए मैं आपको बताता हूं। ये है BEL का क्वार्टरली रिजल्ट्स। आप देखिए कि अगर हम जून 2023 की बात करें तो 3500 करोड़, 4000 करोड़, 4162 करोड़, फिर मार्च 24 में हो जाता है 8564 करोड़, यानी रेवेन्यू उसका कितना ज्यादा बढ़ गया आप देख सकते हैं। मगर हुआ क्या कि जून आते आते यानी क्वार्टर 1 का जो रिजल्ट था उसमें इसका रेवेन्यू आधा हो गया। तो आप ये चीज नोट करिए कि जून के आसपास में इसका रेवेन्यू आधा हो गया। वहीं पर नेट प्रॉफिट देखिए 1797 से 791 हो गया, यानी इसके प्रॉफिट में भी कमी आई। तो आप देख सकते हैं कि ये जुलाई के बाद से ही, यानी जो जून का रिजल्ट आया क्वार्टर 1 का, अप्रैल मई जून का, उसके बाद जुलाई से ही इस रिजल्ट को देखते हुए इसमें गिरावट का दौर चालू हो गया और देखिए ये लगातार स्टॉक गिर रहा है, या फिर यूं कह सकते हैं एक तरह से ये भी साइडवेज में चला गया है। मगर आप देख सकते हैं कि अभी सितंबर में as compare to June result थोड़ा सा ठीक है, यानी 4244 करोड़ से 4605 करोड़ की सेल्स हुई है। और अगर आप नेट प्रॉफिट भी देखेंगे तो हालांकि मार्च के कंपैरिजन में तो ये अभी भी कम है, मगर जून के कंपैरिजन में जो पिछला क्वार्टर था क्वार्टर 1 से क्वार्टर 2 थोड़ा सा बढ़िया है। इवन आप देख सकते हैं इसका EPS भी यहाँ पर बढ़ा है, तो ये एक पॉजिटिव संकेत है। लेकिन हुआ क्या है कि जो क्वार्टर 1 का रिजल्ट था उसके हिसाब से प्राइस ऑलरेडी काफी बढ़ चुकी थी और इसलिए रिजल्ट अच्छा नहीं होने की वजह से इसमें करेक्शन चालू है। अब आप देखिए ये जो आप बिल्डिंग देख रहे हैं ये EPS है यानी अर्निंग्स पर शेयर, और आप देखिए कि जैसे जैसे स्टॉक बढ़ा तो इसका PE यानी वैल्यूएशन काफी हाई हो गया। आप देखिए इसका वैल्यूएशन जुलाई में चला गया था 61 का, और अब चूंकि करेक्शन चालू है तो आप देख सकते हैं कि इसका वैल्यूएशन अभी घट करके काफी कम हो गया है। इसका वैल्यूएशन अभी आ गया लगभग 48 का, यानी 61 से 48, यानी धीरे धीरे करके ये स्टॉक यानी BEL अपने करेक्ट वैल्यूएशन पर आ रहा है। तो आप कैसे पता करेंगे कि आने वाले समय में ये स्टॉक कितना जा सकता है? तो देखिए इसका एक अंदाजा लगाया सकता है। आप पूछेंगे कैसे? तो देखिए इसका अंदाजा हम लोग लगा सकते हैं EPS ग्रोथ को लेकर के। तो अब देखिए कि इसकी ईपीएस ग्रोथ जो हमने यहाँ पे लिया है 3 साल का, वो लगभग 23.6% है, ये एवरेज है। अब अगर आप ईयरली रिटर्न्स पर जाते हैं तो अब देखिए ईपीएस की बात करें तो अब देखिए कि मार्च 21 में 2.87 ईपीएस 3.28 का होता है मार्च 22 में, फिर 23 में 4.08, यानी आप देख सकते हैं कि इसमें कितनी अच्छी बढ़त हो रही है। उसके बाद में मार्च 2024 में 5.45 होता है और अभी ये टीटीएम यानी ट्रेलिंग 12 मंथ्स का 6.21 है। तो ऑन एन एवरेज आप क्या करिए कि ये जो ईपीएस में ग्रोथ दिख रही है उसका परसेंटेज निकालने का ट्राई कीजिए। तो चलिए हम लोग मार्च 23 और मार्च 24 के बीच का ईपीएस ग्रोथ का परसेंटेज निकालते हैं। तो हमने यहाँ पर कैलकुलेटर खोल लिया है, तो देखिए 5.45 माइनस 4.08, ये हो गया 1.37। इसको डिवाइड करिए 4.08 से, ये आ गया लगभग 33%। यानी ऑन एन एवरेज आप 30% के आसपास की ग्रोथ अज्यूम कर सकते हैं कि नेक्स्ट ईयर यानी मार्च 2025 तक में लगभग इतनी ईपीएस ग्रोथ हो सकती है। और इसका एक रीजन और भी है, आप देखिए ईपीएस ग्रोथ लास्ट 3 इयर्स 23.6, तो हम यहाँ पर 33 तो नहीं लेकिन 30% ग्रोथ अज्यूम करके चलते हैं। तो देखिए मई 2024 में 5.45 ईपीएस था इसका। अब आपको क्या करना है कि 5.45 इंटू 0.3 यानी 30%, ये हुआ 1.635। इसको ऐड करिए 5.45, यानी ये ईपीएस हो गया लगभग 7 के बराबर। और अब देखिए ट्रेलिंग 12 मंथ्स का ऑलरेडी 6.21 है और अभी भी 6 महीना बाकी है, तो हो सकता है कि आने वाले मार्च 2025 तक ये 7 का ईपीएस आपको दिखा दे। तो अगर 7 का ईपीएस अज्यूम करते हैं तो अभी देखिए कि पीई रेशियो कितना चल रहा है। तो देख सकते हैं कि भारत इलेक्ट्रॉनिक्स का करंट पीई है 45.24, जबकि इंडस्ट्री का पीई है 61, यानी एक तरह से ये अभी अंडर वैल्यूएशन में जा रहा है। और इसका पी देखिए 45.24। तो हम लोग क्या करेंगे कि ये जो फॉरवर्ड यानी आगे का ईपीएस हमने अज्यूम किया है, इसमें हम मल्टीप्लाई करेंगे 45.24 को, तो इसकी प्राइस आती है 320.52। और देखिए अभी इसकी करंट प्राइस कितनी चल रही है, अभी इसकी प्राइस चल रही है 281, यानी अगर आप 320.52 माइनस 281 करते हैं तो ये इतना आता है। इसके बाद में इसको डिवाइड करते हैं 281 से, तो ये लगभग 14-15% का ग्रोथ दिखा सकता है आने वाले मार्च तक। ऐसा एजम्पशन है, ऐसा होगा या नहीं होगा ये डिपेंड करता है क्वार्टर 3 के और क्वार्टर 4 के रिजल्ट्स कैसे आते हैं और उसमें ईपीएस ग्रोथ दर्ज की जाती है कि नहीं। हमने यहाँ पर पिछले 3 सालों का डेटा लेकर के ये चेक करने की कोशिश की है कि ईपीएस में ग्रोथ कितनी होती है और इसी के हिसाब से हमने इसकी फॉरवर्ड प्राइसिंग निकालने की कोशिश की है। तो इसी तरह की कैलकुलेशन आप HAL और बाकी स्टॉक्स में भी कर सकते हैं और देख सकते हैं कि आने वाले समय में उसका प्राइस कितना जा सकता है। मगर एक बात मैं आपको बताना चाहूंगा कि आप देख सकते हैं कि पिछले कुछ सालों में BEL या HAL जैसे स्टॉक्स ने काफी धुआंधार रैली दी है। अब देखिए तो आने वाले समय में ऐसा नहीं है कि ये स्टॉक डबल या ट्रिपल हो जाएगा, उसका एक रीजन है। तो इसका रीजन है मार्केट कैपिटलाइजेशन यानी मार्केट कैप। आप देखिए 2 लाख करोड़ के आसपास है, यानी अगर आपको इस स्टॉक को दोगुना करना है तो ऐसा नहीं है कि रातों रात में इसका मार्केट कैप 4 लाख करोड़ हो जाएगा, ऐसा नहीं होगा, ये आराम से ही बढ़ेगा। और यही बात आपको मैंने पिछले कुछ वीडियोज में भी बताई है। सेम यही चीज आपको HAL में भी देखने को मिलेगी। देखिए, अगर आप HAL को लेते हैं तो इसका भी मार्केट कैप काफी ज्यादा है, 2,73,000 करोड़ का, यानी ये स्टॉक भी ऐसा नहीं है कि ओवरनाइट डबल या ट्रिपल हो जाएगा, तो इस बात का आप ख्याल रखें। यानी कुल मिला के मेरे हिसाब से Motilal Oswal Nifty India defence index fund या फिर ETFs में ग्रोथ तो होगी, मगर ये डिपेंड करेगा कि Q3 और Q4 के रिजल्ट्स कैसे आते हैं। और जैसा हमने प्रेडिक्ट किया कि आने वाले टाइम में हो सकता है 15 to 20% के रिटर्न्स आपको देखने को मिले, मगर इसकी कोई गारंटी नहीं है, क्योंकि EPS growth का ये सिर्फ एक एजम्पशन ही है और ये सब पूरा डिपेंड करेगा आने वाले क्वार्टरली रिजल्ट्स पर। वैसे मार्केट में Nifty India defence index fund के अलावा और भी डाइवर्सिफाइड इंडेक्स फंड है जिनके बारे में आप स्टडी कर सकते हैं। जानने के लिए देखें ये इंफॉर्मेटिव वीडियो।